जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम लोग कवर करेंगे आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स ही लेके आता हूं ताकि जो है आपका टाइम सेव हो और आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वह फैक्ट्स और नॉलेज दे सकूं, ठीक है। तो हाँ, और Telegram channel को भी आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पे आपको बहुत सारा content exam point of view से फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। थंथाई पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी जो है न्यूज़ में था, कौन से स्टेट में लोकेटेड है ये? तो ये है आपका तमिलनाडु में लोकेटेड है ये। थंथाई पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है ये? ये लोकेटेड है आपका तमिलनाडु में। सबसे पहले देखते हैं कि न्यूज़ में क्यों था, क्यों है ये। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है, तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है अभी इसको, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नोटिफाई किया है और लगभग जो है वह 80,000 हेक्टेयर ऑफ लैंड इसको दिया गया है। ये एरिया कहाँ पे पड़ता है ये? ये एरिया जो है आपका कनेक्ट करता है दो इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व को। कौन कौन सा? सत्यमंगलम, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व और दूसरा को, दूसरा जो है उसको जो कनेक्ट करता है उसका नाम है माले महादेश्वरा, महादेश्वरा हिल्स टाइगर रिजर्व, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो ये दोनों को ये कनेक्ट करता है। ये बहुत ही रिच बायोडाइवर्सिटी वाला एरिया है जहाँ पे काफ़ी फ्लोरा एंड फोना पाए जाते हैं, तो इसलिए ये एरिया इंपॉर्टेंट है। हम लोग देखते हैं कि सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो है वह कहाँ पे है, कौन से स्टेट में है ये। तो ये भी है आपका तमिलनाडु में है, ठीक है। और ये जो है वह मा, माले महादेश्वरा हिल जो टाइगर रिजर्व है ये आपका है कर्नाटका में। कहाँ पे है? कर्नाटका में है, ठीक है। और एक आपने सुना होगा पेरियार टाइगर रिजर्व भी आपने सुना होगा, ये कहाँ पे है? केरला में। तो दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है कौन से स्टेट में कौन सा है, ये आपको ध्यान रखना है। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है अभी? एम के स्टालिन है। कौन है? एम के स्टालिन है, डीएमके पार्टी के वो लीडर हैं। तमिलनाडु में ही अभी खेलो इंडिया यूथ गेम्स भी हुआ है अभी। और आपका जो विंटर खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ पे होने वाला है? ये होने वाला है आपका जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख में। ये देखिए मैप में हम लोग दोस्त दोस्तों देखते हैं। ये देखिए आपका जैसे केरला है, इस तरफ जो है आपका तमिलनाडु है और उस तरफ जो है, इस तरफ जो है कौन सा है ऊपर में, ये आपका कर्नाटका का बॉर्डर है। और आप देखिए कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व जो है आपके नेशनल पार्क जो है आपके तमिलनाडु में है। तो ये है Mundanthurai national park and tiger reserve दोनों है। फिर जो है आपका मुकुरथी जो है वह नेशनल पार्क है यहाँ पे। फिर आपका जो है तमिलनाडु में सबसे इंपॉर्टेंट है मुंडनथुराई टाइगर रिजर्व। ये जो भी नाम बता रहा हूँ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए Gulf of Mannar marine national park है यहाँ पे, यहाँ पे पल्क स्टेट है, इधर श्रीलंका है आपका, ये आपका तमिलनाडु का बॉर्डर पड़ता है आपका। और पीचावरम मैनग्रोव है, ये भी आपको क्वेश्चंस में अक्सर आता है, यूपीपीसीएस में रिसेंटली पूछा भी जा चुका है। और यहाँ पे जो है वह गुंडी नेशनल पार्क है। तो ये सारे फैक्ट जो हैं आपको याद रखने हैं जो एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। Which day is recognise as world cancer day? तो वर्ल्ड कैंसर डे के रूप में कौन सा डे को मनाया जाता है? तो ये है आपका 4 फरवरी को, 4 फरवरी को यानी कल मनाया गया है। फर्स्ट फैब को दोस्तों क्या मनाया जाता है? इंडियन कोस्ट गार्ड डे। क्या मनाया जाता है? इंडियन कोस्ट गार्ड डे के रूप में इसको मनाया जाता है। और सेकंड फरवरी को क्या मनाया जाता है दोस्तों? ये मनाया जाता है world wetland day, world wetland day, ठीक है। अभी जो है टोटल जो है वो रामसार साइट के अंदर कितने इंडिया में वेटलैंड आते हैं? ये आते हैं टोटल 80, टोटल 80। पहले 75 थे, अभी रिसेंटली 5 और ऐड हुए हैं। तो टोटल आपका पूछा जाए तो कितने? 80 हैं, ठीक है। मैंने इस पर वीडियो भी बनाया है दोस्तों, आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बहुत शॉर्टकट है, आपको याद करने में काफ़ी आसानी होगी कितने आ, कौन सा वेटलैंड कौन सा स्टेट में है। तो ये अक्सर क्वेश्चंस आते हैं, यूपीएससी में पूछे जाते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चूँकि ये रिसेंटली रिसेंटली ये आ, हम लोग ने वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया है तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी जो रिसेंटली जो है इंटरनेशनल वेटलैंड कॉन्फ्रेंस चल रहा है, कहाँ पे चल रहा है? ये चल रहा है इंदौर में। इंदौर कहाँ पे है? एमपी में। और स्वच्छता रैंकिंग में सबसे ज़्यादा नंबर वन जो जो सिटी है वह है कौन है? इंदौर ही है, ठीक है। यही सिटी जो है नंबर वन पे है। इसके साथ जो है एक और सिटी को ऐड किया गया है फर्स्ट रैंक पे ही स्वच्छता सर्वेक्षण सर्वे के अनुसार इंदौर एंड सूरत। सूरत कहाँ पे? गुजरात में है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट जो है आपको याद रखने हैं, इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आप पढ़ें वो सारे डायमेंशन आप कोशिश करें कि कवर करें उससे, कि जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, बहुत ही important, Mesolithic era rock painting अभी जो है वह रिसेंटली डिस्कवर किया गया है, कौन से स्टेट में डिस्कवर किया गया है? तो ये है आपका तेलंगाना। कहाँ पे ये? तेलंगाना। तेलंगाना के अभी नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, क्या नाम है उनका? रेवंत रेड्डी, जो कि कांग्रेस पार्टी के वहाँ पे सरकार आई है। तो और तेलंगाना का कैपिटल कहाँ है? हैदराबाद में तेलंगाना का कैपिटल है। आपको बता दूं कि मेसोलिथिक ईरा जो दोस्तों हैं, देखिए हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि सबसे पहले जो है वह पेलियोलिथिक, पेलियोलिथिक स्टोन एज आता है, ठीक है। उसके बाद जो आता है मेसोलिथिक, मेसोलिथिक, उसके बाद जो आता है नियोलिथिक, ठीक है, नियोलिथिक। नियोलिथिक पीरियड में ही जो है वह एग्रीकल्चर करना लोगों ने शुरू किया था, मानो आदि मानव ने, ठीक है। मेसोलिथिक उसके बीच में आता है और पेलियोलिथिक जो है सबसे पहले आता है। तो ये आपका जो है वह सी, सीरीज होता है, ठीक है, आपको इसे याद रखना है। अभी जो है डिजिटल डिटॉक्स इनिशिएटिव रिसेंटली जो है वह न्यूज़ में था, कौन से स्टेट से ये रिलेटेड है ये? तो ये है आपका, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कर्नाटका गवर्नमेंट। कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया है। कर्नाटका गवर्नमेंट जो है पार्टनरशिप की है किससे? A I G D F and निमहांस, क्या है नाम? निमहांस। ये दोनों के पार्टनरशिप से ये इनिशिएटिव शुरू किया गया है। ये क्या है? ए आई जी डी एफ का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? ये है all India game developer forum, ठीक है। क्या है? All India game developer forum. और निमहांस क्या है दोस्तों? निमहांस जो है आपका national institute of mental health and neuroscience. ये कहाँ पे है निमहांस? ये है बेंगलुरु में, बेंगलुरु में है ये, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। कर्नाटक की राजधानी भी कहाँ पे है? बेंगलोर में है। ये बेसिकली क्या है कि आजकल जो है वह डिजिटल, डिजिटली लोग ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, जैसे लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे, सोशल मीडिया पे, तो इससे मेंटल हेल्थ कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रहा है। लोगों का जो है अटेंशन पावर जो है, रिटेंशन पावर वो कम होते जा रहा है और इससे डिप्रेशंस भी लोगों में आ रहे हैं, मेंटल हेल्थ चैलेंजेस भी आ रहे हैं। तो इसको एड्रेस करने के लिए ये इनिशिएटिव कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है। तो ये आपको याद रखना है, डिजिटल डिटॉक्स इनिशिएटिव। बात आई है भैया दो कर्नाटका के, कर्नाटका के अभी चीफ मिनिस्टर कौन है? डी सिद्धारमैया है वहाँ पे, और डी के शिव कुमार जो हैं वहाँ के डिप्टी सीएम हैं। और वहाँ का जो है कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हम लोग देख लेते हैं। ये है देखिए अंसी नेशनल पार्क, अक्सर पूछा जाता है Anshi national park, Kudremukh national park, Bandipur national park और बनेरघट्टा नेशनल पार्क। और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट नगरहोल नेशनल पार्क। ये सारे नेशनल पार्क जो हैं आपके कर्नाटका में हैं। कर्नाटका का बॉर्डर जो है यहाँ पे जो टच करता है अरेबियन सी से, हाँ। और यहाँ पे जो है एक मैंगलोर बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है। तो ये आपको याद रखना है। और अभी तक हमारे चैनल पर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, ताकि जो है आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे। बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs मैं करा रहा हूँ आपका, मैं गारंटी देता हूँ कि आपके जो Current Affairs से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है, इनमें स्टैटिक पोर्शन से रिलेटेड जीएस जो भी क्वेश्चन है वो आपका कहीं ना कहीं स्कोर काफ़ी इंप्रूव हो जाएगा। अभी जो है फर्स्ट यूरोपियन कंट्री बना है जो कि यूपीआई पेमेंट सिस्टम को एक्सेप्ट किया है, तो वो है यूरोपियन कंट्री फ्रांस। और फ्रांस भी जो है वह यूपीआई पेमेंट एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। जैसे भीम यूपीआई आपने सुना होगा, तो वही यूपीआई पेमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। और फ्रांस की बात है, ये फ्रांस की राजधानी कहाँ पे है दोस्तों? फ्रांस की राजधानी पेरिस है। ये कौन से रिवर के किनारे बसा हुआ शहर है? ये ये सीन रिवर के किनारे बसा हुआ शहर है। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। कौन जो है वह हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड अभी जो अनाउंस किया गया भारत रत्न किनको देने की बात की गई है, तो भारत रत्न जो है वह एल के आडवाणी, लाल कृष्ण आडवाणी जो बीजेपी के लीडर रहे हैं और वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो उनको जो है वह भारत रत्न देने की घोषणा भारत सरकार ने किया है। सबसे पहले जो है वह जो है वह भारत ने कब दिया गया था? 1954 में। और ये जो है वह दो अभी तक विदेशियों को भी दिया जा चुका है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडियन सिटीजन को ही भारत रत्न दिया जाता है। दो कौन-कौन है, एक है अब्दुल गफ्फार खान, अब्दुल गफ्फार खान और दूसरा जो है वह Nelson Mandela. Nelson Mandela, Nelson Mandela का आपने नाम जरूर सुना होगा। इन्होंने साउथ अफ्रीका में जो ब्लैक और वाइट की जो लड़ाई थी उसके लिए इन्होंने ब्लैक की हक के लिए लड़ाई के लिए थी, ठीक है। और ये जो है फ्रीडम फाइटर रहे हैं, रेड शर्ट जो जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका ये स्थापना भी किए हैं, तो ये आपको याद रखना है। और इससे पहले जो है दोस्तों जस्ट कुछ दिन पहले भी कर्पूरी ठाकुर जो बिहार के सीएम भी रह चुके हैं, उनको भी ये अवार्ड से नवाजा जा चुका है, उनको देने की बात अभी की गई है। अकॉर्डिंग टू इंटरिम बजट 2024-25 कौन से टॉप कंट्री है इंडिया से जो इंडिया से उनको एड हेल्प रिसीव करने वाले, तो वो कंट्री सबसे ज़्यादा जो एड मिलता है वो भूटान को दिया जाता है। सबसे ज़्यादा जो है वह भूटान को भारत के द्वारा जो है वह मनी के टर्म में ऐड मिलता है। दूसरे नंबर पे है मालदीव्स, तीसरे नंबर पे नेपाल, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों, क्योंकि ये क्वेश्चन मालदीव से अभी जो है वह न्यूज़ में था, इसलिए जो है आपको याद रखना है। पीएम जो है अभी फाउंडेशन स्टोन मतलब लगभग सत्ताईस हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट अभी जो है वह, जिसका नाम है तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट, ये जो है वह कौन से स्टेट में अभी लॉन्च किया है, मतलब वहाँ पे फाउंडेशन स्टोन रखा है, वो है उड़ीसा। तो आपसे पूछा जाएगा कि तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट जो है कहाँ पे स्थापित आ, करने के लिए वहाँ पे फाउंडेशन स्टोन रखा गया, तो यह उड़ीसा। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है दोस्तों अभी? ये हैं अभी नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। अभी कौन सा स्टेट का टीम जो है वह आंध्र प्रदेश को डिफीट कर कर blind men's national visually impaired T twenty जो है नागेश ट्रॉफी जीती है? तो इसका आंसर है दोस्तों कर्नाटका। कर्नाटका ने जो है वह आंध्र प्रदेश को हरा दिया है और आ, वहाँ की टीम जो है वह blind men's national visually impaired T twenty Nagesh trophy जीत ली है। ये आपको याद रखना है। Conference of attorney general and solicitor general of Commonwealth countries कहाँ पे हो रहा है? तो अभी जो है वह अटॉर्नी जनरल सॉलिसिटर जनरल का कॉमनवेल्थ कंट्रीज के जो भी हैं उनका एक कॉन्फ्रेंस हो रहा है, तो वो हो रहा है आपका न्यू दिल्ली में। कहाँ पे हो रहा है? न्यू दिल्ली में। अभी जो है वह करंट जो है वह अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है दोस्तों, नाम क्या है इनका? नाम है आर वेंकटा रमनी, ठीक है, आर वेंकटा रमनी, ये है हमारे करंट अटॉर्नी जनरल। दोस्तों अभी सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया कौन है, कमेंट बॉक्स में आपको बता मुझे बताएं कि ये इसका आंसर क्या होगा। हम लोग फिर कल फिर मिलेंगे दोस्तों। आज का Current Affairs यहीं पे समाप्त होता है। अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और Telegram channel को भी ज्वाइन करें। चलिए तब तक हम लोग कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।